महाशिवरात्रि से पहले झारखंड के पलामू में भारी बवाल हुआ है। यहां तोरण द्वार बनाने को लेकर इतना विवाद हुआ कि दो समुदायों के बीच पत्थर चले, आगजनी हुई, कई बाइक को आग के हवाले कर दिया गया। पलामू के पांकी इलाके में भारी तनाव के हालात हैं। हालात पर काबू पाने के लिए पूरे इलाके में धारा 144 लगा दी गई है। साथ ही आसपास के तीन पुलिस थानों की फोर्स भी पांकी में तैनात कर दी गई है। दो समुदाय आमने सामने आए, जिसके बाद हिंसक झड़प हो गई, पत्थरबाजी शुरू हो गई, आगजनी की भी घटना देखने को मिली है। बवाल के बाद पथराव और आगजनी हुई है। हालात को देखते हुए पूरे इलाके में धारा 144 लगा दी गई है और कई थानों की पुलिस फोर्स भी मौके पर तैनात कर दी गई है ताकि हालात और ज्यादा ना बिगड़ पाए, इसलिए धारा 144 भी लगा दी गई है। दरअसल तोरण द्वार को लेकर यह पूरा विवाद हुआ था, जिसके बाद दो समुदाय आमने सामने आ गए। उस वक्त की तस्वीरें भी आपके सामने हैं। जमकर एक दूसरे पर पत्थरबाजी की गई और इसके बाद फिर आगजनी की भी घटना सामने आई, जिसको देखते हुए पुलिस ने इलाके में धारा 144 लगा दी गई है। मामला सेंसिटिव इस वजह से है क्योंकि महाशिवरात्रि का त्योहार आ रहा है, इससे पहले माहौल ना बिगड़े, इसको देखते हुए पुलिस ने एहतियातन कदम उठाए हैं। तो हालात पर काबू करने के लिए पुलिस ने एहतियातन कदम उठा लिए हैं, लेकिन आप ये तस्वीरें देखिए, दो समुदाय तोरण द्वार के निर्माण को लेकर आमने सामने आ गए, पत्थरबाजी शुरू हो गई, एक दूसरे पर हमला करने लगे दोनों समुदाय। हालांकि जैसे ही इसकी सूचना पुलिस को मिली, पुलिस मौके पर पहुंची, हालात को काबू किया गया, भीड़ को तितर बितर किया गया। फिलहाल बवाल को शांत करा लिया गया है। इलाके में धारा 144 लागू कर दी गई है, लेकिन आप तस्वीरें देखिए कैसे बाइक में आग लगा दी गई। इलाके में पत्थर आपको फैले हुए नजर आ रहे होंगे, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि माहौल किस कदर बिगड़ सकता था। महाशिवरात्रि के त्योहार से पहले एक बड़ी साजिश को अंजाम देने की कोशिश इसे कहा जा सकता है, माहौल में तनाव पैदा करने की कोशिश इसे कहा जा सकता है और इसी को ध्यान में रखते हुए भारी पुलिस फोर्स को मौके पर तैनात किया गया है। धारा 144 लगा दी गई है ताकि स्थिति को नियंत्रण में रखा जाए। इसी सप्ताह महाशिवरात्रि मनाया जाना है, उसके पहले पलामू में भारी तनाव है। दो समुदायों के बीच झड़प हुई है, पथराव और आगजनी की घटना घटी है। लोगों ने बाइक को आग के हवाले कर दिया है। पूरे इलाके में पुलिस गश्त कर रही है। तो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, आप तस्वीरें देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि मौके पर हालात कितने बिगड़े होंगे। दरअसल तोरण द्वार निर्माण को लेकर यह विवाद हुआ और इसी विवाद में दो समुदाय के लोग आमने सामने आ गए। देखते ही देखते माहौल इतना बिगड़ गया कि एक दूसरे पर पत्थरबाजी शुरू हो गई और फिर आगजनी की घटना भी देखने को मिली है। तस्वीरें आपके सामने हैं और बार बार इस हालात को काबू जल्द से जल्द करने की कोशिश इसीलिए है क्योंकि महाशिवरात्रि का जो त्योहार है वो नजदीक है और इससे पहले कोई बड़ी साजिश को अंजाम ना दिया जाए, इसको देखते हुए पुलिस ने एहतियातन कदम उठाए हैं।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।